Hello friends, welcome to Crack Next, step towards free education for all. आज हम लोग बात करेंगे Special Frontier Forces के बारे में। तो Special Frontier Forces हमारे देश के लिए क्यों ज़रूरी है और ये क्यों मीडिया में आया, ये क्यों लोगों के नज़र में आया, इसके बारे में बात करते हैं। देखिए, Special Frontier Forces को बनाया था इंडियन आर्मी ने और यूएस इंटेलिजेंस ने मिलकर, और इसे बनाया गया था China, China और तिब्बत से लड़ने के लिए। ये behind the wall, behind the boundary काम करते हैं। इससे हमें चाइनीज ट्रूप और चाइनीज सोल्जर से हमारे कंट्री को बचाते हैं। क्या? SFF, Special Frontier Forces. तो ये मीडिया में क्यों आया? ये रॉ की तरह काम करता है। आपको पता है रॉ हमारे कंट्री का कितना सीक्रेट एजेंसी है, सारे ऑपरेशन को अंजाम देती है और बिना मीडिया में और बिना किसी के नज़रों में आए। तो हुआ ये कि नियाम तेंजिन हमारे एक सोल्जर थे जो पेट्रोलिंग कर रहे थे। पेट्रोलिंग के दरमियान उन्होंने लैंडमाइन पे स्टेप कर दिया। 1962 में जो लैंडमाइन बिछाया गया था, और उसकी वजह से SFF के कुछ सोल्जर इंजर्ड हो गए और तेंजिन नियाम को वीरगति प्राप्त हुई। लेकिन जब इनका फ्यूनरल हुआ तो उस टाइम पे बीजेपी के लीडर राम माधव वहाँ पे प्रेजेंट थे और उनकी वजह से मीडिया ने उन्हें काफ़ी कवर किया और इस वजह से हमारा SFF जो है फोर्स वो मीडिया के नज़रों में आ गया और देश इसके बारे में जाना। बहुत कम लोगों ने इसके बारे में सुना होगा। ये रॉ की तरह सीक्रेटली काम करता है। तो तेंजिन जो, तेंजिन साहब जो थे वो क्या कर रहे थे कि पेट्रोलिंग कर रहे थे। आपको पता है कि हमारा China के साथ अभी टेंशन चल रहा है, तो पैंगोंग टासो एक जगह है, वहाँ पे ये पेट्रोलिंग कर रहे थे। तो वहाँ पे कुछ पोस्ट को इंडियन आर्मी ने अपने कब्जे में लिया जो फर-, पहले चाइनीज़ के कब्जे में था। मतलब we can say that कि हम लोग अपर हैंड में हैं। तो हम लोगों ने कुछ पोस्ट को कब्जा किया और पेट्रोलिंग कंटिन्यूअस चल रही है। तो उसी वजह से, अ, पेट्रोलिंग के दरमियान ये हादसा हो गया और उनकी मृत्यु हो गई और उसके बाद SFF पब्लिक के नज़र में आ गया। अब देखो SFF क्या स्पेशल है, इस, इसके बारे में क्या है और ये क्यों बनाया गया। देखिए 1962 में जब India China का वार हुआ तब हमें फील हुआ कि हमें एक ऐसी आर्मी की ज़रूरत है जो पहाड़ों पे और हरास कंडीशन में, काफ़ी डिफ़िकल्ट कंडीशन में काम कर सके। तब वहाँ हमारे जनरल सुजान सिंह ने एक फोर्स बनाया जिसका नाम दिया एस्टेब्लिशमेंट 22। ये नाम इसलिए दिया क्योंकि ये 22 माउंटेन रेंज के आर्मी लोग से, वहाँ से आर्मी लोग को निकाल के बनाया गया था, ठीक है। और उनकी ट्रेनिंग की गई, काफ़ी टफ ट्रेनिंग की गई रॉ के मदद से और सीआईए के मदद से, अमेरिकन इंटेलिजेंस के मदद से, तीनों ने मिलके इसे टफ बनाया। और ये कैबिनेट सेक्रेटरी इसके, इसका प्रीव्यू करता है, ठीक है, कैबिनेट सेक्रेटेरिएट। तो यहाँ तक आपको बातें समझ में आई। अब इसका जो, इसका, इसका जो रैंकिंग सिस्टम होता है वो इंडियन आर्मी की तरह होता है, पैरेलल चलता है, ठीक है। और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, विकास बटालियन भी हम लोग इसको बोलते हैं।
यहाँ तक आपको समझ में आ गया? कोई भी डाउट है तो आप कभी भी कमेंट करके पूछ सकते हैं। और हम लोगों ने India China डिस्प्यूट पे काफ़ी अच्छे अच्छे वीडियो बना रखे हैं, आप उसे देख लीजिए। अगर उसमें कोई डाउट है तो फिर पूछ सकते हैं, और कोई भी वीडियो अगर आपको एक्स्ट्रा चाहिए होगा तो आप कमेंट कर सकते हैं कि किसी नए टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो। अब देखिए हमारे पास सवाल क्या है, क्या ये इंडियन आर्मी का पार्ट है? नहीं, ये इंडियन आर्मी का पार्ट नहीं है, बट ये इंडियन आर्मी से कम भी नहीं है। ये सारे ऑपरेशन को अंजाम दे सकता है, वेराइटीज़ ऑफ टास्क कर सकता है, हाईली इक्विपमेंट के साथ, इक्विपमेंट इनके पास जो इंडियन आर्मी की इक्विपमेंट होती है, एडवांस टेक्नोलॉजी की इक्विपमेंट, उसके साथ भी ये लोग काम कर सकते हैं। समझ गए? आगे देखते हैं ये इनको ट्रेनिंग कैसे दिया जाता है, ठीक है। इसके बाद है चकराता, एक जगह है देहरादून से 100 किलोमीटर दूर पे, तो वहाँ पे इनकी ट्रेनिंग होती है और ये इंडियन आर्मी से रिक्रूट होते हैं और इसको special research and analysis wing इसको ट्रेनिंग देती है और इसकी ट्रेनिंग काफ़ी हार्ड होती है। आपको ये पता होना चाहिए कि ये पैराग्लाइडिंग कर सकते हैं, हेलीकॉप्टर से कर सकते हैं, पैराशूट चलाते हैं, मतलब कि ये किसी भी कंडीशन में पहाड़ पे, हाई एल्टीट्यूड्स पे, हाई एल्टीट्यूड माउंटेन्स पे काम कर सकते हैं। मतलब स्पेशली आपको पता ही है कि स्पेशली किस बॉर्डर पे काम करता है, India और China के बॉर्डर के बीच में काम करता है। तो और इसका बहुत इसका बहुत अच्छा अच्छा अचीवमेंट भी है, बड़ा ऑपरेशन इन्होंने अंजाम दिया, बड़े ऑपरेशन को अंजाम दिया, वो हम लोग आगे के स्लाइड्स में देखेंगे, ठीक है। और इसके अंदर की जो वुमेंस होती हैं, इनमें वुमेंस को भी लिया जाता है और उनका कंडीशन भी उतना ही टफ होता है जितना कि मेल सोल्जर्स का ये होता है, कंडीशन टफ होता है, मतलब उनकी ट्रेनिंग जैसी हार्ड होती है वैसी उसी तरह से फीमेल की भी हार्ड ट्रेनिंग होती है। यहाँ तक बातें समझ गए। अब देखो इन्होंने क्या किया था पहले, जब इनका फॉर्मेशन हो उसके बाद इन्होंने एक मेजर रोल बनाया था ऑपरेशन ईगल में 1971 के वार में। तो आप 1971 के बारे में आप अपने कॉपी में लिखिएगा और बताइएगा हमें कमेंट करके ये क्यों इंपॉर्टेंट है हमारे वो India के लिए। अब इनको क्या किया गया था, एयर ड्रॉप किया गया था बिहाइंड द, देखो अब इसका कहानी बहुत इंटरेस्टिंग है। देखो इसे पाकिस्तानी सोल्जर के पीछे ड्रॉप किया गया था हेलीकॉप्टर से, ठीक है। और ये पाकिस्तानी सोल्जर के पीछे गए और उनका वो जो लाइन होता है ना, लाइन ऑफ कम्युनिकेशन, उसको इन्होंने डिस्ट्रॉय कर दिया। लाइन ऑफ कम्युनिकेशन डिस्ट्रॉय करने के बाद जब और फिर सारे पाकिस्तानी आर्मी को घुटने टेकने पे मजबूर कर दिया था। तो ये काफ़ी बड़ा अचीवमेंट माना जाता है। और ये 3000 SFF के हमारे सोल्जर थे, जिसमें कुछ लोगों को वीरगति भी प्राप्त हुई। यहाँ तक बातें आपके समझ में आ गई। आगे बढ़ते हैं। देखिए इनका मेजर ऑपरेशन क्या है, इन्होंने क्या किया था, ब्लू स्टार गोल्डन टेम्पल का आपको कहानी याद होगा, उसके बारे में किया था। अगर आप चाहते हैं ब्लू स्टार पे हम कोई वीडियो बनाए तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, ऑपरेशन ब्लू स्टार की सारी कहानी बताएंगे। तो उसमें इन्होंने ये किया था। उसके बाद कारगिल वार में हमारे इंडियन सोल्जर को मदद की थी और विजय दिलाई थी। उसी तरह से अभी आपने देखा लद्दाख में, लद्दाख में कुछ पॉइंट को इन्होंने कैप्चर कर लिया है और वो इसीलिए China से ज़्यादा खफा है। कुछ पॉइंट को SFF के सोल्जर ने कुछ पॉइंट को हमारे कब्जे में ले लिया है और हम लोग हाई एल्टीट्यूड पे हैं और अभी हम लोग अपर हैंड में हैं इस वजह से। तो ये हुई कहानी SFF की। अब ये काफ़ी सीक्रेट एजेंसी है, तो रॉ की तरह काम करती है, तो फिर भी हमारे पास इतना इन्फॉर्मेशन है, ये एग्जाम में पूछ सकता है कुछ कुछ इसके बारे में इंपॉर्टेंट बात, क्योंकि अभी India China का देखिए इस एग्जाम में आप India China को काफ़ी अच्छे से पढ़ लीजिए और उसके बारे में जान लीजिए, क्योंकि नेक्स्ट का जो भी एग्जाम होने वाला है जिसमें कोविड हो गया इंपॉर्टेंट और India China काफ़ी टेंशन बढ़ रहा है, तो उसकी वजह से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। कोई भी पॉइंट India China से ना छूटे। अगर आपको लगता है वीडियो की जरूरत है तो आप हमें कमेंट करके बोल सकते हैं। उसके बाद हम लोग तेंजिन नियाम को एक ट्रिब्यूट देते हैं और उनके याद में हम लोग कुछ देखते हैं, SFF के बारे में पढ़ते हैं और होप करते हैं कि आगे हमारा ये ऑर्गेनाइजेशन है काफ़ी सख्ती से काम करेगा और China को हमेशा पीछे ढकेलते रहेगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं, प्लीज़ सपोर्ट कीजिए हमें, like share and subscribe कीजिए हमारे चैनल को, और आप हमें इस नंबर पे भी सपोर्ट कर सकते हैं और आप अपना कमेंट यहाँ पूछ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने अपना वैल्यूएबल समय हमें दिया है। Have a nice day.